हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel crazy designs. आज के इस photoshop tutorial में हम सीखेंगे, अगर आप अपने किसी भी इमेज पर इस तरह का Watercolor Painting effect देना चाहते हैं तो वो हम किस तरह दे सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ ये इमेज पहले किस तरह था इफेक्ट देने से पहले। ये देखिए, बिफोर एंड आफ्टर। तो किस तरह हम ये इफेक्ट अप्लाई कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम अपने इस बैकग्राउंड पे एक पैटर्न अप्लाई करेंगे। मेरे पास ये पहले से एक इमेज है, मैं इसका पैटर्न ऑलरेडी बना चुका हूँ। आप भी बहुत आसानी से इसका इमेज बना सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दे दूंगा, अगर आपको ज़रूरत हो तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। पैटर्न बनाने के लिए आप सिंपल यहाँ से जाएंगे एडिट में और यहाँ से डिफाइन पैटर्न करेंगे और इसका जो भी आप नाम रखना चाहते हैं यहाँ नाम चेंज कर सकते हैं आप, और यहाँ से ओके करने के बाद ये आपका पैटर्न पैनल में ऐड हो जाएगा। यहाँ फिर वापस आते हैं अपनी इस लेयर पे। यहाँ आने के बाद यहाँ से हम जाएंगे एडजस्टमेंट लेयर और यहाँ से हम यूज़ करेंगे पैटर्न। पैटर्न में इस ड्रॉप डाउन पे आप क्लिक कीजिए और यहाँ से ये देखिए मेरे पास पहले से पैटर्न मैं बना चुका था, ये इसको मैं क्लिक करूँगा। इसका स्केल मैं थोड़ा सा कम कर देता हूँ, ये ज़्यादा है, मैं इसको थर्टी परसेंट करूँगा और यहाँ से ओके कर देंगे। अब हम अपनी इस मेन वाली लेयर को अनलॉक करेंगे यहाँ से और इस पर राइट क्लिक करने के बाद कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर देंगे और इसे ड्रैग करते हुए यहाँ टॉप पे ले आएंगे इस तरह से। अब ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट बन चुका है। इसके बाद हम यहाँ से जाएंगे फिल्टर और यहाँ से यूज़ करेंगे फ़िल्टर गैलरी। यहाँ आने के बाद सबसे पहले हम यहाँ ये वाली ऑप्शन ड्राई ब्रश यूज़ करेंगे। इसकी कुछ वैल्यूज़ हैं, ब्रश साइज़ टेन देंगे और ब्रश डिटेल्स भी टेन होगा और टेक्सचर वन होना चाहिए और हम यहाँ से ओके कर देंगे। अब हम फिर से जाएंगे फ़िल्टर में और फिर से यूज़ करेंगे फ़िल्टर गैलरी। इस बार हम यूज़ करेंगे कटआउट। कटआउट में यहाँ कुछ वैल्यूज़ चेंज करेंगे। नंबर ऑफ़ लेवल्स यहाँ हम एट करेंगे, यानी फुल कर देंगे। एज सिंपलिसिटी हम यहाँ पे ज़ीरो कर देंगे और एज फिडेलिटी को हम यहाँ एक कर देंगे और यहाँ से ओके कर देंगे। यहाँ आप देख सकते हैं हमारे स्मार्ट फिल्टर्स ऐड होते जा रहे हैं। इनके सामने आप ये छोटे छोटे आइकन्स भी देख रहे होंगे। अभी जो लास्ट वाला हमने कटआउट वाला फिल्टर दिया है वो ये ऊपर वाला रिसेंटली है। इसके वाले आइकन पे हम डबल क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये ब्लेंडिंग ऑप्शन की एक पैनल ओपन हो जाएगा। यहाँ हम इसका मोड चेंज करेंगे, नॉर्मल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से यूज़ करेंगे पिन लाइट और यहाँ से इसके बाद ओके कर देंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में हम फिर से जाएंगे फिल्टर, ब्लर और यहाँ से यूज़ करेंगे स्मार्ट ब्लर। यहाँ हम इसकी भी वैल्यूज़ चेंज करेंगे। यहाँ रेडियस में हम देंगे ट्वेंटी फाइव, थ्रेशोल्ड में हम देंगे वन हंड्रेड। यहाँ क्वालिटी आप हाई कर दीजिएगा और मोड नॉर्मल होना चाहिए और यहाँ से आप ओके कर दीजिए। अब आप इस फिल्टर के आइकन पे फिर से डबल क्लिक कीजिए इसकी ब्लेंडिंग ऑप्शन में आने के बाद इसका आप मोड चेंज करेंगे यहाँ से और यूज़ करेंगे स्क्रीन। अब इसकी ओपेसिटी भी हम थोड़ी कम करेंगे, हम यहाँ इसकी करेंगे 45 के आसपास और यहाँ से ओके कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में हम फिर से जाएंगे यहाँ से फिल्टर, स्टाइल्स और इस बार हम यूज़ करेंगे फाइन एजेस। अब हम फाइन एजेस के इस ब्लेंडिंग ऑप्शन वाले आइकन पे डबल क्लिक करेंगे और इसका भी ब्लेंडिंग मोड चेंज करेंगे और यहाँ से यूज़ करेंगे सॉफ्ट लाइट। इसकी भी ओपेसिटी हम थोड़ी कम करेंगे, हम यूज़ करेंगे इसकी 70% के आसपास और यहाँ से ओके कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में हम यहाँ से आएंगे एडजस्टमेंट लेयर में और यहाँ से यूज़ करेंगे लेवल्स। यहाँ भी हमें इसकी कुछ वैल्यूज़ चेंज करनी होंगी। यहाँ शेडोज़ में हम देंगे 35 और यहाँ मिड टोन्स वाली जो स्लाइडर है इसकी हम वैल्यू देंगे 0.88 और इसके बाद हम यहाँ से इसको बंद कर देंगे। फिर से हम जाएंगे एडजस्टमेंट लेयर में और इस बार हम यूज़ करेंगे वाइब्रेंस। वाइब्रेंस आप ये जो ऊपर वाला स्लाइडर है हम इसको फुल कर देंगे यानी 100% प्लस में ले जाएंगे और सेचुरेशन को हम यहाँ 20 प्लस 20 के आसपास रखेंगे और यहाँ से इसको बंद कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में हम अपनी इस मेन लेयर को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से हमें एक लेयर मास्क ऐड करना है, लेकिन लेयर मास्क हम ऑल्ट प्रेस करने के बाद इसको क्लिक करेंगे क्योंकि हमें इन्वर्स में लेयर मास्क चाहिए। अगर मैं ये देखिए ऑल्ट प्रेस करके इस पर क्लिक करूँगा तो इसने ब्लैक यहाँ मास्क ऐड कर दिया है जो कि हम इसको अब रिवील करेंगे। इसके बाद आप अपने कीबोर्ड से बी प्रेस कीजिए या आप यहाँ से भी ब्रश टूल सेलेक्ट कर सकते हैं। ब्रश टूल में आप यहाँ इसका इस पैनल पे क्लिक कीजिए और आप जाएंगे यहाँ से लेगेसी ब्रशेज़ में। ये लास्ट में आप फोल्डर देख सकते हैं। अगर आपका ये फोल्डर नहीं आ रहा होगा तो आप यहाँ से इस आइकन पर क्लिक कीजिए और यहाँ से यूज़ कीजिए लेगेसी ब्रशेज़। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपका ये फोल्डर यहाँ पे दिखने लगेगा। अब हम इस फोल्डर पे क्लिक करेंगे। इसके बाद इस तरह से स्क्रॉल डाउन करते हैं। यहाँ पे हमें जाना है वेट मीडिया ब्रशेज़ में, इस पर क्लिक करेंगे। फिर से इस तरह स्क्रॉल करते हैं। यहाँ लास्ट में हम लेके आएंगे तो हमें वाटर ब्रशेज़ दिखने लगेंगे। वाटर कलर ब्रशेज़ में हम ये वाला जो वाटर टेक्सचर सरफेस के नाम से ब्रश है 45, इस पर क्लिक करेंगे और इसको सिलेक्ट कर लेंगे। ब्रश का साइज़ हम यहाँ से थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। आप एंड ब्रैकेट और स्टार्ट ब्रैकेट से ब्रश का साइज़ छोटा या बड़ा कर सकते हैं। इस तरह इस साइज़ में रखने के बाद अब हम यहाँ पेंट करेंगे। ये देखिए जहाँ से मैं पेंट करना शुरू करूँगा, जहाँ जहाँ पेंट हो रहा है वहाँ पे वो हमारे इमेज को दिखाने लगा है। इसी तरह आप पेंट करते जाएंगे। आप इसको एक ही बार में पेंट करते जाइए क्योंकि अगर आप इसको छोड़ने के बाद फिर से पेंट करेंगे तो ये उसमें और कलर ऐड करेगा। वो भी हम ऐड करेंगे, लेकिन अभी मैं इसको यहाँ से इस तरह से ड्रा करूँगा, इस तरह से।
इस तरह पेंट कर लेने के बाद अब ये देखिए मैं ब्रश को छोड़ता हूँ। अगर मैं फिर से ये देखिए ड्रा करूँगा तो इस बार वो इसमें और कलर ऐड करता जाएगा। आप इसी तरह अगर कहीं ज़्यादा कलर ऐड करना चाहते हैं तो आप इस तरह से कर सकते हैं। इस तरह से करते जाइए। आप अक्सर देखते होंगे अगर हम वाटर कलर पेंटिंग्स देखें तो उसमें इसी तरह के कलर्स होते हैं। अब हम लास्ट में इसकी ओपेसिटी थोड़ी कम कर देते हैं। मैं इसकी कर देता हूँ थर्टी परसेंट और इस ओपेसिटी के बाद हम इसके एजेस पे इस तरह पेंट करेंगे। अगर आपका ये देखिए यहाँ से पेंट अगर गलत हो जाता है यानी ज़्यादा हो जाता है, बाहर हो जाता है, तो आप यहाँ से एक्सप्रेस कीजिए अपने कीबोर्ड से। ये देखिए यहाँ पे कलर स्वैप हो गया, ब्लैक ऊपर की तरफ आ गया यानी फोरग्राउंड कलर। अब आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं इसको। ओपेसिटी बढ़ाएंगे, ये देखिए इसकी मैं ओपेसिटी कर देता हूँ वन हंड्रेड। ये देखिए अब आपको दिखेगा, ये मैं जहाँ भी करूँगा वहाँ से ये पेंट को कम करता जाएगा। ये देखिए ये इसको कम करता जा रहा है यानी मास्किंग करता जा रहा है। फिर से आप इस तरह से इसको रिमूव कर सकते हैं जो एरिया आपका एक्स्ट्रा हो जाए। अब हम फिर से यहाँ इसको स्वैप करेंगे। मैं ओपेसिटी एजिस पे लगाना चाहता हूँ तो इसकी थर्टी परसेंट ही रखूँगा और अब हम इन वाले इस तरफ वाले एजिस पे भी लगा देंगे इस तरह से। इस तरह पेंट कर लेने के बाद अब आप देख सकते हैं हमारा वाटर कलर इफेक्ट रेडी हो चुका है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए बिफोर एंड आफ्टर। तो इस तरह इन स्टेप्स पे अमल करते हुए आप भी अपने किसी भी इमेज को वाटर कलर इफेक्ट दे सकते हैं। आई होप आपको आज का tutorial अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू tutorial के साथ। Thank you.